अलहिद्गी पसंद लीडर साइद अली शाह गीलानी हुरियत कांफरेंस से मुस्तफी जमूह औ कशमीर में अलहिद्गी पसंद अलहिद्गी पसंद तन्जीम हुरियत कांफरेंस के ताहयात सद्ध नशीन से अलि शाह गीलानी ने अचानक خुद को 16 जमाती इस तन्जीम से अलहिद्गा करने का एलान कर दिया है उन्होंने तन्जीम में बढ़ती बगावत और अदम जवाब दही का हवाला देते हुए अपना ये फैसला जारी कर दिया 90 साला गीलानी जो वादी कश्मीर में अलेदगी पसंद तहरी का एक आम हिस्सा रहे हैं 2003 में हुरियत कानफरेंज के कयाम के बाद से ही इसके सद्र नशीन के वहदे पर फाइस थे कुजिश्टा अगस में दफात 370 की तन्सीफ के बाद इस तन्जीम का सियासी किरदार तकरीवन खत्म हो गया था गीलानी ने इल्जाम आयत किया कि पाक मकबूदा कश्मीर में मौझूद अलेदगी पसंद कायदीन मौका परस्त हैं और अपने शख्सी फायदों के लिए कश्मीर के प्लेटफार्म का इस्तेमाल कर रहे हैं 1993 में गीलानी गहर मुनकसिम हुरियत के बानी रुक्न थे 2003 में एक्तलाफात के बाद तन्जीम दो हिस्सों में तक्सीम हो गई गुजिश्टा दस बरसों से गीलानी को मुक्तलिफ वजुआत के बहाने उनके मकान में नजर बंद ही रखा गया था जमू कश्मीर असंबली के लिए तीन मनतबा मुनकब होने वाले गीलानी ने बताया के हुरियत कानफरेंस के काईदीन और कारकुन जो पार्क मकबुजा कश्मीर में हैं वहां की हुकुमत में उहदे समालने में ज्यादा दिल्चस्पी दिखा रहे हैं उनका कश्मीर के अलहिदी से कोई मतलब नहीं रह गया है जमू कश्मीर के मौकुफ की तबदीली के बाद इस तरफ के कश्मीर में भी तंजीम की सरगर्मिया ठप पड़ गई है और इसके काईदीन को मसलसल नजर बंद रखा जा रहा है उन्होंने कहा के तंजीम की बदनजमी की जिम्मेदारी वो पाक मखबुजा के काईदीन पर आयत करते हैं कश्मीरियों के हुकुख बहाल किये जाएं अमरीकी सदारती उम्मीद्वार जाओ बाइडन का हुकुमत हिंद से मुतालिवा अमरीकी सदारती उम्मीद्वार और साबिक नायब सद्र जाओ बाइडन ने हिंदुस्तान से मुतालिवा किया है के कश्मीर के अवाम के हुकुख बहाल किये जाएं और साथ ही उन्होंने हालिया दस्तूरी तर्मीम पर मायूसी का इजहार किया जिसमें खुसूसन मुसल्मानों को निशाना बनाया गया है हाल ही मैं अपनी महिमाती वेबसाइट पर शाया करदा एक पालिसी पेपर मुसलिम अमरीकी ब्रादरी का एजेंडा में जोव बैडन ने मगरिवी चीन में दस लाग से जायद यगूर मुसल्मानों की जबरी नस्बंदी और मेनमार के रोहिंगया मुसल्मानों के खिलाफ इम दुस्तान में कश्मीर और आसाम के मसेले को उठाया है नवमर में सद्र मुंतकब होने की सुरत में जोव बैडन ने अपनी पालिसियों का खाका पेश करते हुए कहा के कश्मीर में हुकुमत हिंद को कश्मीरियों के हुकुक की बहाली के लिए तमाम जरूरी एक्दामात कर मस्कुरा पेपर में कहा गया कि आसाम में शहरी के कवम रिजिस्टर पर अमल दरामद और इसके बाद किये गए एक्दामात और शहरीय तर्मीमी कानून की मनजूरी जैसे एक्दामात से जोव वैडन को मायूसी हुई यह एक्दामात मुल्की सेकुलरिजम की तबील रिवा इरान ने ट्रम्प का गरिफतारी वारंट जारी किया कासिम सुलेमानी की हलाकत के इलजाम में अमरीकी सदर और 35 दीगर के खिलाफ इंटरपोल से रुजू इरान ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रम्प और दीगर आहम अमरीकी सियासी और फोजी जिम्मेदारान की गरिफतारी के लिए इंटरपोल से रुजू किया है इरान ने अपनी फौज के जनरल कासिम सुलिमानी के खतल के खिलाफ सद अमरीका के लिए गरिफतारी के वरंट भी जारी कर दिये अमरीकी सद ट्रम्प और दीगर 30 से जायद लोगों के खिलाफ 3 जनवरी के हमले के इल्जामाद आयद किये गए हैं इरान डोनल्ड ट्रम्प का दोर सदारत खत्म होने के बाद भी मामले की परवी जारी रखेगा याद रहे के रवा साल 3 जनवरी को इराक में अमरीकी ड्राउन हमले के नतीजे में पासदारान इनकलाब की खुद्स फोर्स के सरवराह कासिम सुलिमानी हलाक हो गए थे मक्तूब रियाज मिन जानिब के न वासिफ साओधी अरब साओधी अरब में एक अर्से से तालिमी और दीगर दस्ताविजात की तस्दीख अटस्टेशन बहुत जरूरी खरार दी गई है खुर्सूसन मुलाजिमत के मुतलाशी तारीकिन वतन जहां कहीं जाएं उन्हें अपने मुसद्दखा दस्ताविज पेश करने होते हैं और इन दस्ताविजात का पहले अपने मुतालका मुल्क से अटस्ट करवाना जरूरी होता है इसी की बुरियात पर सौधी में दस्ताविज अटस्ट किये जाते हैं या फिर सौधी अरब में मुलाजिमत हासिल करने के काईश मन अपने मुल्क में रह कर भी ये काम पूरा करवा सकते हैं हिंदुस्तान में बहुत से ट्रावल एजेंट फीज लेकर ये काम करते हैं इसके लिए सौधी अरब की किसी कमपनी का मुलाजिमत की पेशकशी का लेटर होना भी जरूरी होता है दरी असना सौधी वजारत कारिजा की जानिब से दस्ताविजात की तस्दीख के लिए अपाइंटमेंट की सहलत दी गई है फारन आफिस की वेबसाइट पर ये सहलत मुझूद है वजारत कारिजा की वेबसाइट पर जारी बयान में कहा गया है कि दस्ताविजात की तस्दीख का पेशगी वक्त लेने के लिए खुसूसी ब्राउजर लांच कर दिया गया है दर्खास गुजार को इंतजार नहीं करना पड़ेगा और वो वक्त मकररा पर आकर अपनी दस्ताविजात की तस्दीख करा सकेंगे वजारत खारिजा की वेबसाइट पर दर्ज हिदायात के मताबिक कोई भी शख्स जिसे दस्ताविजात की तस्दीख करानी हो वो कुरोना की एहतियाती तदाबीर पर अमल करे वेबसेट पर कहा गया है कि दिये गए पेजगी वक्त से ज्यादा से ज्यादा पांच मिनिट खबल वजारत खारिजा पहुँचा जाए मास का इस्तेमाल लाजमी है वजारत खारिजा आने वाला शक्त तनहा हो किसी को हमराह न लाए समाजी दूरी के उसूल पर अमल करे दफ्तर में दाकल होते वक्त जिसमानी दरज़े हरारत चेक कराना लाजमी होगा काउंटर पर वजारत की वेबसाइट से जारी अपाटमेट नमबर दिखाना होगा वाज़ रहे कि वजारत कारजा में दस्ताविजात की तदीख के लिए दुषवारी होती थी महदूत तादाद में लोगों को नमबर जारी होते हैं कोरोना वरिस की वज़ा से समाजी दूरी के उसूलों पर अमल को यकीनी बनाने के लिए पेशगी वक्त की सहुलत फराम की गई है ताके लोग अपने मुकररा वक्त पर आएं और उन्हें दुश्वारी का सामना ना करना पड़े लीजे अपेश है हमारा प्रोग्राम वक्त अदब में जनाब महम्मद रफीक अकोलवी को समाज फरमाएं एक नजम आपकी पेशे खिद्मत है नजम का अनुवान है अदावतों की मुडेर और कुछ इस तरह कहा है कि अदावतों की मुडेर पर अब रफाकतों का दिया जला है अदावतों की मुडेर पर अब रफाकतों का दिया जला है ये दिल का आंगन हुआ है रोशन कोई जो बिछड़ा था अब मिला है अदावतों की मुडेर पर अब रफाकतों का दिया जला है ये दिल का आंगन होगा है रोशन कोई जो बिछड़ा था अब मिला है और मिला भी ऐसे मिला भी ऐसे कि जैसे कोई नजा के आलम से लोट आए मिला भी ऐसे कि जैसे कोई नजा के आलम से लोट आए मैं तिल मिलाया वो बिल्बिलाए बिलग बिलग कर ही रोते जाए मिला भी ऐसे कि जैसे कोई नजा के आलम से लौट आए मैं तिल मिलाया वो बिल्बिलाए बिलग बिलग कर ही रोते जाए जहन पे काबू नबस में दिल हैं सिसक सिसक कर लिपटते जाएं जहन पे काबू नबस में दिल है सिसक सिसक कर लिपटते जाएं और सॉबते जो जुदाई की थी हमें एक दूजे से कहते जाएं नाशक रुखने का नाम लेते नबंद होती किसी की हिच की ये क्या तमाशा ये खेल कैसा समझना चाहें समझना पाएं नाशक रुखने का नाम लेते नबंद होती किसी की हिच की ये क्या तमाशा ये खेल कैसा समझना चाहें समझना पाएं और थमे जो आँसू रुखी जो हिच की तो एक सक्ता था हम पेतारी नजाने ऐसा हुआ है क्यूंकर दरू ने दिल से सदा ही आई दरून दिल से सदाई आई और क्या सदाई आई कि मिटाने नफरत जलाई तुमने जो शम्मे उल्फत किसी की खातिर मिटाने नफरत जलाई तुमने जो शम्मे उल्फत किसी की खातिर उसी के दम से गिर रोशनी है उजाला है ये उसी के दम से मिटाने नफरत जलाई तुमने जो शम में उल्फत किसी की खातिर उसी के दम से गिर रोश्णी है उजाला है ये उसी के दम से बने है अब तो अटूट रिष्टे कदूरते सब निकल गई है और जमीती नफरत की मूम दिल पर उधीर धीरे पिखल गई है बने हैं अब तो अटूट रिष्टे कदूरते सब निकल गई हैं जमीती नफरत की मूम दिल पर वो धीरे धीरे पिखल गई है और इखताम देखेगा अजरात नजमका के अधावतों की मुडेर तुम को जो रास्ते में अगर मिले तो बस इतना करना दिया रवाकत का उस पर अधावतों की मुडेर तुम को जो रास्ते में अगर मिले तो बस इतना करना दिया रवाकत का उस पर रखना उजाला होगा हर एक जानिब अधेरा च्छता दिखाई देगा और गुजरने वाला हर एक रहजन खलूस दिल से दुआ ही देगा बहुत बहुत शुक्रिया आपकी समातों का